छत्तीसगढ़ के जशपुर जिले में सरकारी स्कूल के शिक्षक ने 13 साल की छात्रा से कथित रूप से बलात्कार किया, जिसके कारण छात्रा गर्भवती हो गई। पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि राशिद अनवर ने अपने एक सहयोगी की मदद से पीड़िता का निजी अस्पताल में कथित रूप से गर्भपात करवाया है। अधिकारी ने बताया कि जिले के एक गांव में सरकारी स्कूल में खान मामला सामने आने के बाद फरार है। उसके सहयोगी सुखलाल को शुक्रवार को गिरफ्तार कर लिया गया है। एक अन्य अधिकारी ने बताया कि शिक्षक और स्कूल के प्रधानाध्यापक समेत 4 अन्य कर्मचारियों को भी निलंबित कर दिया गया है, जबकि ड्यूटी में लापरवाही के आरोप में शिक्षा विभाग के 3 अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। शुरुआती जांच के अनुसार 2 महीना पहले कक्षा 7वीं की छात्रा से स्कूल परिसर में बलात्कार किया गया था। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि आरोपी ने लड़की को धमकी दी है कि अगर उसने किसी को भी यह घटना के बारे में बताया तो वह उसकी जान ले लेगा। उन्होंने बताया कि लड़की ने हाल में अपने माता पिता से तबीयत खराब होने की बात कही थी और जब वे उसे अस्पताल ले गए तो डॉक्टरों ने पाया कि वह गर्भवती है। उन्होंने बताया कि आरोपी को जब लड़की के गर्भपात होने के बारे में पता चला तो 22 फरवरी को वो उसे एक निजी अस्पताल में ले गया और अपने सहयोगी की मदद से उसे कथित रूप से गर्भपात करवाने के लिए मजबूर किया। लड़की के माता पिता ने शुक्रवार को पुलिस से संपर्क किया, जिसके बाद आरोपी के खिलाफ आईपीसी धारा 376 बलात्कार, 506 आपराधिक धमकी, 313 महिला के सहमत के बगैर गर्भपात करवाना, 120 आपराधिक साजिश और यौन अपराधों से बच्चों की सुरक्षा पॉक्सो कानून के प्रावधानों के तहत मामला दर्ज किया गया है। अधिकारी ने बताया कि आरोपी शिक्षक की तलाश की जा रही है। उन्होंने बताया कि जिस अस्पताल में गर्भपात करवाया गया उसकी भूमिका की भी जांच की जा रही है। एक सरकारी अधिकारी ने बताया कि घटना को गंभीरता से लेते हुए जशपुर के जिला अधिकारी नीलेश महादेव क्षीरसागर ने शिक्षक एवं स्कूल के प्रधानाध्यापक समेत 4 कर्मचारियों को निलंबित कर दिया गया है।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं।